फिर होगा इस वर्ल्ड कप में भारत और पाकिस्तान का मुकाबला। जाने कहां और कैसे होगा यह मुकाबला। एक बार फिर होगा सबसे बड़ा मैच। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए भले ही वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचने की राह बहुत मुश्किल हो गई है, लेकिन यह नामुमकिन बिल्कुल भी नहीं है। अभी भी भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल मुकाबला संभव है। बता दें कि वर्ल्ड कप में शुरुआत के लगातार छह मैच जीतकर टीम इंडिया के 12 अंक हो चुके हैं। वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए अब टीम इंडिया को अगले तीन मैचों में से सिर्फ एक जीत की दरकार है। साउथ अफ्रीका को पीछे छोड़ डालते हुए वर्ल्ड कप की पॉइंट्स टेबल में टीम इंडिया टॉप पर पहुंच चुकी है। टीम इंडिया वर्ल्ड कप में छह मैच खेल चुकी है और अब उसके तीन मुकाबले और भी बाकी हैं। टीम इंडिया जिस फॉर्म में चल रही है उसे देखते हुए वह अपने अगले सभी मैच जीतकर लीग स्टेज का अंत पॉइंट्स टेबल की टॉप टीम के तौर पर कर सकती है। टीम इंडिया लीग स्टेज का अंत पॉइंट्स टेबल की टॉप टीम के तौर पर करती है तो पाकिस्तान को किसी भी हाल में नंबर चार पर रहना होगा। भारत अगर लीग स्टेज का अंत पॉइंट्स टेबल की टॉप टीम के तौर पर करता है और वहीं पाकिस्तान पॉइंट्स टेबल में चौथे नंबर की टीम बना रहता है तो फिर इन दो देशों के बीच 15 नवंबर को मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में पहला सेमीफाइनल हो सकता है। पाकिस्तान को वर्ल्ड कप में बांग्लादेश, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ बचे हुए सभी तीन मैच बड़े अंतर से जीतने होंगे। पाकिस्तान के अभी छह मैचों में दो जीत के साथ चार अंक हैं। वर्ल्ड कप में बांग्लादेश, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड को हराने के बाद पाकिस्तान के नौ मैचों में पांच जीत के साथ दस अंक हो जाएंगे। न्यूजीलैंड के अभी छह मैचों में चार जीत के साथ आठ अंक हैं। न्यूजीलैंड की टीम अगर साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान और श्रीलंका के खिलाफ अपने बाकी बचे सभी तीनों मैच हार जाती है तो उसके आठ अंक ही रह जाएंगे और पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंच जाएगा और भारत पाकिस्तान के बीच सेमीफाइनल देखने को मिलेगा।